सीएसके और पंजाब के मैच के बाद दिखा नोखा नजारा बीच मैच में दीपक ने कर दिया गल्फरेंड को प्रपोज थोनी के सामने गल्फरेंड को पहना दी यंगूठी वीडियो में देखिए ये तिलकश नजारा आई पील 2021 में पंजाब और चिन्नाई के मैच के बाद एक ऐसा नजारा देखने को मिला जो शायद कभी किसी ने सोचा भी नहीं होगा चिन्नाई सूपर किंग्स पर पंजाब किंग्स ने धामाकेदार अंदाज में जीत दर्च की और पंजाब के कैप्टन केल राहूल ने अपनी ताबरतो बल्लेबाजी से लोगों का खूम मननंजन किया लेकिन राहूल की लाइम लाइट को आज दीपक चहर ने चुरा लिया स्टेडियम में सभी लोग दीपक चहर की और देखने लगे कि आखिर मैच खत्म होने के बाद दीपक अपनी टीम को छोड़ कर यहां क्या कर रहे हैं उसके बाद दीपक चहर ने दर्चकों के सामने ही घुटने पर बैट कर अपने प्यार का इजिहार किया और उनकी गल्फरेंड में भी तुनन था करते हुए दीपक के प्यार को हरी जंडी दिखा दी इसके बाद दोनों गले लगे और अंगूटी बदली इस दोरान फैंस काफी खुश थे और तार्योवी गलगलाहत से पूरा स्टेडियम गूज रहा था आपको बता दें कि से इसके के प्ले आफ मैच से पहले दीपक को अपनी गल्फरेंड को प्रपोस करने का आइडिया किसी और ने नहीं बल्कि खुद कप्तान महेंदर सिंग धूली ने दिया था और दीपक ने उसी पर अमल किया दीपक की गर्फरेंड और अब उनकी मंगेतर आखर कौन है इसके बारे में किसी को ज्यादा जानकारी नहीं है और सब जानना चाहते हैं कि आखर वो कौन है और दीपक ने उन्हें अब तक कहां छुपा रखा था इसके बारे में जो भी जानकारी आती रहेगी हम क्रिकट सूत्रा पर आपको सबसे पहले बताते रहेंगे तो दोस्तों दीपक चहर के इस बॉलिवोड स्टाइल के प्रपोजल के बारे में आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट बॉक्स में लिकर जरूर बताईएगा क्रिकट सूत्रा को आपने अगर अभी तक यूट्यूब पर सबस्क्राइब नहीं किया है तो फटा-फट सबस्क्राइब कर लिजिए साथ ही में नोटिफिकेशन की घंटी को भी जरूर बजाएए हमारे फेस्बुक पेज को भी लाइक करना बिल्कुल न भूलिएगा और आईपियल 2021 से जुड़ी हर खबर जानने के लिए पढ़े रहिए क्रिकट सूत्रा के साथ क्रिक्ते। हुआ हुआ है